Hello and welcome to channel online अधिकारी। मेरा नाम है सौरभ यादव और आज आपको लेक्चर नंबर फोर current affair के अंतर्गत मिलने जा रहा है घटनासार का पोस्टमार्टम। आपको मध्यकालीन भारत पूरा पढ़ाया जा चुका है दो लेक्चर में और एंशियंट यानी प्राचीन भारत का इतिहास एक लेक्चर दिया जा चुका है। आज शाम को आपको दूसरा लेक्चर भी दे दिया जाएगा। सभी लेक्चर देखते रहिए सही तरीके से, नहीं तो जिस दिन रिजल्ट आएगा उस दिन यही गाना गाएंगे कि दोबारा मिलेंगे किसी मोड़ पे, जो बाकी है वो बात होगी कभी। ठीक है, तो चलिए देखते हैं हम लोग, देखते रहिए, लेक्चर कंप्लीट करते रहिए। टारगेट के अनुसार हम चल रहे हैं, टारगेट के पहले ही हम कंप्लीट कर देंगे पूरा क्रैश कोर्स। चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं पद्म पुरस्कार 2022 में जो दिए गए हैं, थोड़ा आराम से चलते हैं। पद्म पुरस्कार देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है, जिन्हें तीन श्रेणियों में प्रदान किया जाता है। इन तीन श्रेणियों में पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्म श्री है। ओके, और इन सबसे बड़ा क्या है? भारत रत्न। भारत रत्न के बाद आता है पद्म विभूषण, पद्म भूषण, फिर पद्म श्री, ये तीनों आते हैं। इस वर्ष जो है कितने दिए गए हैं 2022 में? इस वर्ष 128 पद्म पुरस्कार दिए गए हैं, जिनमें दो जोड़ी पुरस्कार, किसी जोड़ी को दिए गए पुरस्कार की गणना एक पुरस्कार के रूप में की जाती है, भी शामिल है। इस सूची में चार पद्म विभूषण, चार पद्म विभूषण, सत्रह पद्म भूषण और 107 पद्मश्री पुरस्कार शामिल हैं। चार पद्म विभूषण, सत्रह पद्म भूषण और 107 पद्मश्री शामिल है और टोटल 128 पद्म पुरस्कार दिए गए हैं। ओके, चौंतीस महिलाएं हैं, थर्टी फोर महिलाएं हैं, थर्टी फोर महिलाएं हैं, दस व्यक्ति विदेशी या एनआरआई हैं। चौंतीस महिलाएं हैं, दस व्यक्ति विदेशी या एनआरआई हैं और तेरह व्यक्तियों को मरणोपरांत पुरस्कार दिया गया है। ठीक है, हो सकेगा तो इन सब फैक्ट्स को थोड़ा याद रखिएगा। ये तो याद रखिएगा, चौंतीस महिलाएं हैं, कितने लोगों को दिया गया? एक सौ अट्ठाईस लोगों को, तेरह व्यक्तियों को मरणोपरांत दिया गया है। ओके, पद्म विभूषण ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये तो नाम चारों याद होने चाहिए आपको। जनरल बिपिन रावत को मरणोपरांत दिया गया है, सीडीएस थे, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, ठीक है, पता है सबको। जनरल बिपिन रावत जी को मरणोपरांत दिया गया है। श्री राधेश्याम खेमका हैं, साहित्य और साहित्य और शिक्षा उत्तर प्रदेश से मरणोपरांत श्री राधेश्याम खेमका महत्वपूर्ण। प्रभा अत्रे कला महाराष्ट्र की हैं और श्री कल्याण सिंह मरणोपरांत राजनेता उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश के सीएम भी रहे हैं। ओके, याद रखिए, जनरल बिपिन रावत, राधेश्याम खेमका, प्रभा अत्रे और श्री कल्याण सिंह इस वर्ष तीन लोगों को मरणोपरांत पद्म विभूषण दिए गए हैं। सामने आपको नाम दिख रहे हैं, जनरल बिपिन रावत, श्री राधेश्याम खेमका और श्री कल्याण सिंह। ओके, पद्म भूषण की बात करते हैं।
पद्म भूषण जो है कि सत्रह हस्तियों को दिए गए हैं। अब माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ सत्या नडेला को दे दिया गया है। अल्फ़ाबेट के सीईओ, अल्फ़ाबेट के सीईओ हैं सुंदर पिचाई, कांग्रेस नेता गुलाम नबी आज़ाद और केंद्रीय गृह सचिव राजीव महर्षि, इनका नाम सुने ही होंगे आप, गृह सचिव Rajiv Mehrishi, Serum Institute of India के संस्थापक साइरस पूनावाला को और पश्चिम बंगाल के पूर्व मुख्यमंत्री बुद्ध देव भट्टाचार्य जी को दिया गया था, लेकिन इन्होंने पश्चिम बंगाल के पूर्व मुख्यमंत्री बुद्धदेव भट्टाचार्य ने पुरस्कार को स्वीकार करने से मना कर दिया। ओके, और पद्मश्री 107 लोगों को दिए गए हैं। तो इतना नाम याद करेंगे तो याद करते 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 अगली साल आ जाएंगे और याद भी नहीं होगा। और यहाँ से जो भी महत्वपूर्ण होगा पद्मश्री उसको क्विज रूप में, क्विज फॉर्म में आपको दे दिया जाएगा Saurabh Official Telegram पर। और आगे देखते हैं तो ये पद्म पुरस्कार हो गए। पद्म पुरस्कार 128 दिए गए हैं, जिसमें से तेरह चौंतीस महिलाएं हैं, चार पद्म विभूषण, सत्रह पद्म भूषण और 107 पद्मश्री। दस व्यक्ति एनआरआई हैं और तेरह व्यक्तियों को मरणोपरांत दिया गया है, जिसमें से पद्म विभूषण की बात करें तो जनरल बिपिन रावत जी को मरणोपरांत, श्री राधेश्याम खेमका जी को मरणोपरांत और श्री कल्याण सिंह जी को मरणोपरांत दिया गया है और प्रभा अत्रे इनको भी दिया गया है। ओके, और पद्म भूषण माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ सत्या नडेला, अल्फ़ाबेट के सीईओ कौन है? सुंदर पिचाई, अल्फ़ाबेट के सीईओ सुंदर पिचाई। बाकी इन लोगों को दिया गया है, ठीक है, याद रखिएगा थोड़ा सा। और पद्म श्री के लिए क्विज करा दी जाएगी। अब आगे बढ़ते हैं, ज्ञानपीठ पुरस्कार बहुत ही महत्वपूर्ण पुरस्कार है, बहुत ही महत्वपूर्ण पुरस्कार है, ठीक है। ज्ञानपीठ पुरस्कार 2020-21 एक साथ दो दिए गए हैं, 2020 का भी 21 का भी, ठीक है। दिसंबर 2021 में छप्पनवा फिफ्टी सिक्स नंबर का, 2020 का छप्पन नंबर का, 56 नंबर का ज्ञानपीठ पुरस्कार असमिया कलाकार नीलमणि फूकन, नीलमणि फूकन को दिया गया, नीलमणि फूकन को दिया गया। और सत्तावनवा दामोदर माउजो को, ठीक है, दामोदर माउजो को। छप्पन और सत्तावन 2020 और 21, याद रखिए। नील का दाम, नील का दाम, नील का दाम, ठीक है, तो नील से नीलमणि फूकन और दाम से दामोदर माउजो, ठीक है, नील का दाम, ठीक है, नीलमणि फूकन को छप्पनवा और सत्तावनवा दामोदर माउजो को दिया गया। ये कोंकणी लेखक हैं, कोंकणी भाषा के ये लेखक हैं दामोदर माउजो। और नीलमणि फूकन जो है कि असमिया, असमिया, असम, असमी भाषा के कथाकार हैं। ज्ञानपीठ पुरस्कार इनको दिया गया। याद रखिए नील का दाम, तो ज्ञानपीठ पुरस्कार छप्पनवा सत्तावनवा, छप्पनवा दिया गया नीलमणि फूकन को, असम के हैं, असमिया कथाकार हैं। और कोंकणी लेखक दामोदर माउजो हैं, उनको सत्तावनवा दिया गया है, ठीक है। अब इन लोगों के बारे में थोड़ा सा और देख लेते हैं। असम के गोलघाट जिले में जन्मे नीलमणि फूकन को असमी साहित्य में उनके उल्लेखनीय योगदान के लिए असम वैली अवार्ड भी दिया जा चुका है, साहित्य अकादमी पुरस्कार पा चुके हैं, साहित्य अकादमी की महत्तर सदस्यता के अतिरिक्त पद्मश्री भी प्राप्त कर चुके हैं, ठीक है। इतना कुछ याद मत रखिए, थोड़ा बहुत याद रख लीजिए, ठीक है। सत्तावनवा की बात करते हैं। सत्तावनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार दामोदर मावजो को दिया गया है। गोवा के उपन्यासकार, कथाकार, निबंधकार, आलोचक 50 वर्ष के अपने लेखन में कहानियों व उपन्यासों के अतिरिक्त बाल साहित्य की रचना भी उन्होंने की है, ठीक है। तो हमने ज्ञानपीठ पुरस्कार देख लिया। ज्ञानपीठ पुरस्कार में हमने बताया नील का दाम, नील का दाम मतलब नीलमणि फूकन को दिया गया छप्पनवा, जो असमिया कथाकार हैं, और सत्तावनवा दिया गया दा से दामोदर मावजो को, कोंकणी भाषा के लेखक हैं। और ये कहाँ के हैं? कोंकणी भाषा के लेखक हैं, गोवा के उपन्यासकार हैं, गोवा में, ओके, गोवा, ठीक है। ज्ञानपीठ पुरस्कार के तहत बाघ देवी की प्रतिमा व एक प्रशस्ति पत्र के साथ 11 लाख रुपए भी दिए जाते हैं पार्टी करने के लिए, ठीक है। 11 लाख रुपए दिए जाते हैं। वैसे ऐसे वक्त में दिए जाते हैं कि ये लोग बहुत बुजुर्ग हो गए होते हैं तब इस ये अवार्ड मिलता है, तो पार्टी का कोई मतलब नहीं रह जाता है, ठीक है। साहित्य अकादमी पुरस्कार 2021 की बात करें, बहुत ही महत्वपूर्ण है, लेकिन हमें ज़्यादा याद नहीं करना है, बहुत ज़्यादा दिए गए हैं, हम हिंदी और अंग्रेजी का ही याद करेंगे, ठीक। पुरस्कृत साहित्यकारों में हिंदी भाषा के लिए दया प्रकाश सिन्हा, दया प्रकाश सिन्हा को उनकी नाट्य रचना सम्राट अशोक, दया प्रकाश सिन्हा हिंदी भाषा के लिए उनकी नाट्य रचना सम्राट अशोक के लिए, ठीक है। दया प्रकाश सिन्हा उनकी रचना, नाट्य रचना सम्राट अशोक के लिए तथा अंग्रेजी भाषा में नमिता गोखले को उनके उपन्यास things to leave behind, Namita Gokhale को थिंग्स टू लीव बिहाइंड, याद रखिएगा। हिंदी भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया है किसको? दया प्रकाश सिन्हा को सम्राट अशोक के लिए, अंग्रेजी भाषा के लिए नमिता गोखले को उनके उपन्यास थिंग्स टू लीव बिहाइंड के लिए दिया गया है। बाकी और भी भाषाओं में दिए गए, हम उनको नहीं देखेंगे और इतना देखना होगा, इतना इस पर समय लगाने से अच्छा कोई और सब्जेक्ट पढ़ डालिए, उसको याद कर डालिए, दो चार नंबर वहाँ से दो चार क्वेश्चन बढ़ा लीजिए, ओके। साहित्य अकादमी पुरस्कार संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल 22 भाषाओं के अतिरिक्त अंग्रेजी व राजस्थानी सहित कुल 24 भाषाओं के लिए दिए जाते हैं। कुल 24 भाषाओं के लिए दिए जाते हैं। आठवीं अनुसूची में 22 भाषाओं के अतिरिक्त अंग्रेजी व राजस्थानी सहित कुल 24 भाषाओं में दिए जाते हैं, याद हो जाना चाहिए, ओके। चलिए आगे बढ़ते हैं। साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार भी दिया गया, तो युवा पुरस्कार में एक लखनवी, लखनऊ के कह सकते हैं, हिंदी भाषा के लिए यह पुरस्कार हिमांशु वाजपेयी को उनके कथा, कहानी संग्रह किस्सा किस्सा लखनौआ लखनऊ के आवामी किस्से के लिए तथा अंग्रेजी भाषा के लिए मेघा मजुमदार को उनके उपन्यास अ बर्निंग के लिए दिया गया है, ठीक है। लखनऊ किस्सा किस्सा लखनौआ लखनऊ, लखनऊ कभी जाइएगा तो वहाँ का कबाब पराठा ज़रूर खाइएगा, और बनारस कभी जाइएगा तो वहाँ पे ए, कचौड़ी वगैरह बहुत बेहतर मिलती है, अच्छी मिलती है। लखनऊ तो अब अभी हम जल्दी गए थे तो वहाँ पर हमने कबाब पराठे खाए, और ठीक है आप भी जाइएगा तो खाइएगा, और वहाँ के पानी के बतासे भी खाइएगा, गोलगप्पे भी, ओके। तो किस्सा किस्सा लखनऊ लखनऊ हिमांशु वाजपेयी को युवा साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार दिया गया है। मेघा मजूमदार को अंग्रेजी के लिए अ बर्निंग के लिए दिया गया है। ठीक है, ओके, आगे बढ़ते हैं। शांति निशस्त्रीकरण एवं विकास हेतु इंदिरा गांधी पुरस्कार 2021। शांति निशस्त्रीकरण एवं विकास हेतु इंदिरा गांधी पुरस्कार 2021, 2021, ठीक है, 2021 दिया गया है। कमजोर वर्गों के बच्चों के लिए गुणवत्तापूर्वक शिक्षा उपलब्ध कराने के लिए समर्थित प्रथम को दिया गया है। प्रथम एक संस्था है, एक एनजीओ है, एनजीओ ही है ना, एनजीओ है, प्रथम को दिया गया है। शांति निशस्त्रीकरण एवं विकास हेतु इंदिरा गांधी पुरस्कार 2021 दिया गया है। 2014 में या 2015 में यूपीएससी यही अवार्ड पूछा था सीधे सीधे। ओके, श्रीमती फरीदा लैम्बे व डॉक्टर माधव चौहान द्वारा उन्नीस सौ पंचानवे में मुंबई में गंदी बस्तियों के बच्चों की शिक्षा के लिए स्थापित इस संस्था के क्रियाकलापों का विस्तार अब दूसरे देशों में भी हो गया है। इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार हेतु उनका चयन सर्वोच्च न्यायालय के पूर्व न्यायाधीश न्यायमूर्ति टी एस ठाकुर की अध्यक्षता वाली ज्यूरी ने किया। ओके, इससे पूर्व वर्ष 2019 का यह पुरस्कार ब्रिटेन के पर्यावरणविद एलन, क्या नाम है इनका, डेविड एटिनबरो को दिया गया था। ओके, आगे देखते हैं। भारत की पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय श्रीमती इंदिरा गांधी की स्मृति में इंदिरा गांधी मेमोरियल ट्रस्ट द्वारा इस पुरस्कार की शुरुआत 1986 से की गई थी। 25 लाख रुपए भी प्रदान किए जाते हैं। ओके, 25 लाख रुपए की धनराशि दी जाती है। ठीक है, और यह पुरस्कार, यह अंतर्राष्ट्रीय वार्षिक पुरस्कार किसी ऐसे व्यक्ति अथवा संस्था को प्रदान किया जाता है जिसने समाज सेवा, निशस्त्रीकरण अथवा विकास की दिशा में महत्वपूर्ण योगदान दिया हो। ठीक है, तो याद रखिए, शांति, निशस्त्रीकरण एवं विकास हेतु इंदिरा गांधी पुरस्कार कमजोर बच्चों के, कमजोर वर्गों के बच्चों के लिए गुणवत्तापूर्वक शिक्षा उपलब्ध कराने के लिए समर्थित संस्था प्रथम को दिया गया है। ओके, आगे बढ़ते हैं। नेताजी सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार। नेताजी सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार, इस पुरस्कार की शुरुआत 2019 से ही की गई थी तथा पिछले वर्ष 2021 का संस्थागत श्रेणी में यह पुरस्कार दिल्ली की sustainable environment and ecological development society ऐसे है, सीट को दिया गया था, सीट को दिया गया था, सोसाइटी को दिया गया था, सीट्स को दिया गया था। लेकिन 2022 का पुरस्कार गृह मंत्रालय के द्वारा घोषणा की गई कि संस्थागत श्रेणी में गुजरात आपदा प्रबंधन संस्थान, गुजरात आपदा प्रबंधन संस्थान और व्यक्तिगत श्रेणी में सिक्किम आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के उपाध्यक्ष विनोद शर्मा को दिया गया। याद रखिएगा, गृह मंत्रालय इसकी घोषणा करता है। नेताजी सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार दिया गया था। ठीक है, तो संस्थागत श्रेणी में गुजरात आपदा प्रबंधन संस्थान को और व्यक्तिगत श्रेणी में सिक्किम आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के उपाध्यक्ष विनोद शर्मा जी को दिया गया है। इस पुरस्कार की शुरुआत 2019 से की गई थी। ठीक है, national disaster management act, national disaster management act किस वर्ष आया था, इसको आप लोग कमेंट करिएगा। क्वेश्चन 2021 पीसीएस में पूछा गया है शायद।
पूछ दिया जाता है। ऐसे कुछ ऐसे होते हैं क्वेश्चन की नॉर्मल से क्वेश्चन होंगे, पूछ लिया जाता है। तीसरा राष्ट्रीय जल पुरस्कार केंद्रीय जल शक्ति मंत्रालय द्वारा, तीसरा राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2020 का जल शक्ति मंत्रालय द्वारा इसकी घोषणा कर दी गई और सर्वश्रेष्ठ राज्य के लिए पुरस्कार के लिए पहला स्थान उत्तर प्रदेश का रहा है, जबकि दूसरा व तीसरा स्थान राजस्थान व तमिलनाडु का रहा है। सर्वश्रेष्ठ राज्य के लिए पुरस्कार पहला दिया गया उत्तर प्रदेश, दूसरा तीसरा राजस्थान व तमिलनाडु को दिया गया है। ठीक है, पहला उत्तर प्रदेश, दूसरा तीसरा राजस्थान व तमिलनाडु। और उत्तर क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठ जिले का पुरस्कार मुजफ्फरनगर उत्तर प्रदेश को दिया गया है। ठीक है, और याद रखिएगा, सर्वश्रेष्ठ राज्य उत्तर प्रदेश, नंबर दो पे राजस्थान, नंबर तीन पर तमिलनाडु और उत्तर क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठ जिले का पुरस्कार मुजफ्फरनगर उत्तर प्रदेश को दिया गया है। आईसीटीपी रामानुजम पुरस्कार 2021 इंडियन सस्टेनेबल इंस्टीट्यूट कोलकाता के गणित विभाग की नीना गुप्ता को दिया गया। आईसीटीपी रामानुजम पुरस्कार गणितज्ञ नीना गुप्ता को वर्ष 2019 का शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार भी प्राप्त हो चुका है। ये पुरस्कार देता कौन है? आईटीसीटी क्या है? आई आईसीटीपी क्या है? इटली में स्थित इटली में स्थित Abdus Salam international centre for theoretical physics द्वारा भारत के विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय व इंटरनेशनल मैथमेटिकल यूनियन के सहयोग से विकासशील देशों के 45 वर्ष से कम उम्र के किसी गणितज्ञ को प्रतिवर्ष प्रदान किया जाता है। आप लोग कमेंट करिएगा, राष्ट्रीय गणित दिवस कब सेलिब्रेट करते हैं? आईसीटीपी रामानुजन पुरस्कार नीना गुप्ता को दिया गया है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, राष्ट्रीय नृत्य शिरोमणि पुरस्कार, राष्ट्रीय नृत्य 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 शिरोमणि पुरस्कार दिया गया है। कुचिपुड़ी नृत्यांगना है, कुचिपुड़ी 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 आंध्रा, कुचिपुड़ी आंध्रा का है, ठीक है। तो और भरतनाट्यम कहाँ है? बी ब्लूटूथ होता है ना, ब्लूटूथ बी टी यानी टी से तमिलनाडु, कुचिपुड़ी आंध्रा, कुचिपुड़ी आंध्रा, ओके। और हाँ, तो राष्ट्रीय नृत्य शिरोमणि पुरस्कार अपर्णा सतीशन को दिया गया, अपर्णा सतीशन को दिया है। गणतंत्र दिवस परेड 2022 में पुरस्कृत झांकियां, उत्तर प्रदेश की झांकी को सर्वश्रेष्ठ राज्य झांकी घोषित किया गया और भारतीय नौसेना की मार्चिंग टुकड़ी को तीनों सेनाओं में सर्वश्रेष्ठ मार्चिंग दल के रूप में चुना गया है, ओके, ठीक है। F J F I medal sports journalist federation of India के द्वारा F J F I medal दिया गया है सुनील गावस्कर को। सुनील गावस्कर जी को जानते ही होंगे आप लोग। वहीं नीरज चोपड़ा और मीराबाई चानू को F J F I sport man of the year, sport women of the year का अवार्ड दिया गया। तो sports journalist journalist federation of India का पुरस्कार दिया गया है सुनील गावस्कर को, ओके।
और नीरज चोपड़ा और मीराबाई चानू को F J F I sportsman of the year और sports women of the year दिया गया है। इस नीरज चोपड़ा, मीराबाई चानू को आप जानते ही होंगे, नहीं जानते हैं तो खोजिए, सर्च करिए, गूगल बाबा पे सर्च करिए, वहाँ पे प्राप्त हो जाएगा आपको। ओके, टोक्यो ओलंपिक में कांस्य पदक जीतने वाले, चलिए आप हम आपसे पूछ ही चुके हैं, चलिए हाँ, अवनी लेखरा जो हैं, अवनी लेखरा जो हैं उनको women para athlete of the year पुरस्कार दिया गया। Women para athlete of the year पुरस्कार दिया गया अवनी लेखरा, जिन्होंने दो मेडल जीता था। ओके, अभी उत्तराखंड पीसीएस में क्वेश्चन पूछ दिया गया, फिर से वही जो मेडल वगैरह जीते थे लोग पूछा गया। अभी रेड इंक पुरस्कार पूछा क्या गया, same to same Uttar Pradesh PCS में जो क्वेश्चन पूछा गया था सीधे सीधे उठा के रख दिया गया था। रेड इंक पुरस्कार 2021, रेड इंक पुरस्कार मुंबई प्रेस क्लब द्वारा आयोजित एक कार्यक्रम में, मतलब अब रेड इंक पुरस्कार, ज्ञातव्य है कि मुंबई प्रेस क्लब ने वर्ष 2010 में अच्छे खोजी और फीचर लेखन को मान्यता देने और देश में पत्रकारिता के स्तर को ऊपर उठाने के लिए यह इस पुरस्कार की शुरुआत 2010 में की गई थी। ठीक है, इस वर्ष किसे दिया गया रेड इंक पुरस्कार? रेड इंक, जैसे ये रेड चल रही है, रेड इंक पुरस्कार दानिश सिद्दीकी को, अफगानिस्तान में काम करते समय जान गंवाने वाले फोटो पत्रकार दानिश सिद्दीकी को मरणोपरांत जर्नलिस्ट ऑफ द ईयर पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया। वरिष्ठ पत्रकार प्रेम शंकर झा को उनके तीक्ष्ण और विश्लेषणात्मक लेखन के लंबे व विशिष्ट करियर के लिए लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार दिया गया। याद रखिए, दानिश सिद्दीकी को जर्नलिस्ट ऑफ द ईयर पुरस्कार और प्रेम शंकर झा को लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार दिया गया, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रीय खेल पुरस्कार थोड़ा पुराना हो गया, लेकिन हम थोड़ा सा यहाँ पर देखेंगे। राष्ट्रीय खेल पुरस्कार इस बार बारह खिलाड़ियों को मेजर ध्यानचंद पुरस्कार दिया गया है, पैंतीस खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार दिया गया। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार में कई लोग हैं, कुछ लोग महत्वपूर्ण हैं बहुत। बारह खिलाड़ियों को जो प्रदान किया गया है, इसमें पच्चीस लाख रुपया पार्टी के लिए दिया जाता है और एक प्रशस्ति पत्र भी दिया जाता है। नीरज चोपड़ा को दिया गया, लवलीना बोरगोहान को दिया गया, रवि कुमार को दिया गया, पी आर श्रीजेश को दिया गया, अवनी लेखरा को दिया गया, प्रमोद भगत को दिया गया, सुनील छेत्री को दिया, मनप्रीत सिंह, बाकी बाकी ये नाम भी हैं, इन लोगों को दिया गया है। और इसके लिए और साथ ही साथ अर्जुन पुरस्कार, इसके लिए भी क्विज कराई जाएगी, बेहतर तरीके की क्विज होगी, जो इसमें से महत्वपूर्ण लोग पैंतीस में मिलेंगे उनके बारे में क्विज होगी। इसलिए क्विज को, करंट की क्विज को बहुत गौर से, बहुत ध्यान से उसको करिएगा, ठीक है, जैसे हम लोग पिछली बार किए थे कुछ उसी प्रकार से। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी को भूटान का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार दिया गया, नगदम पेलजी खोरलो पुरस्कार। नगदम पेलजी खोरलो पुरस्कार प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी को भूटान का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार दिया गया। भारत के दीपक धर को बोट्समान पदक 2022, दीपक घर नहीं दीपक धर, दीपक धर को बोट्समान भौतिक विज्ञानी है प्रोफेसर दीपक धर, दीपक धर को। और ये पुरस्कार कौन देता है? International Union of Pure and Applied Physics, International Union of Pure and Applied Physics International union of pure and applied physics द्वारा सांख्यिकी भौतिकी के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए तीन साल में एक बार यह पदक प्रदान किया जाता है। तो किस भारतीय को दिया गया है? दीपक। दीपक इनका अब जल चुका है, अब रख देंगे, धर देंगे, धर, ठीक है, धर, दीपक धर को दिया गया है। हम्म। मिस वर्ल्ड 2021, मिस वर्ल्ड 2021 बनी है। मिस वर्ल्ड एक होता है मिस वर्ल्ड, एक होता है मिस यूनिवर्स, एक होता है मिस अर्थ। और होते सब इसी धरती के लोग हैं, तो पता नहीं क्यों अलग अलग नाम रखा गया, हमें भी नहीं समझ में आया और आपको तो शायद आ गया हो। तो मिस वर्ल्ड होता है, मिस अर्थ होता है, मिस यूनिवर्स होता है, ऐसे करके है। तो मिस वर्ल्ड दिया गया है, सत्तरवां मिस वर्ल्ड सत्तर नंबर का है 2021 का, पोलैंड की कैरोलिना बिलावस्का को, कैरोलिना बिलावस्का को, ठीक है, पीके पोलैंड की है कैरोलिना बिलावस्का, पीके पोलैंड की Karolina Bielawska, PK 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 Karolina Bielawska, ठीक है। वर्ल्ड है, मिस वर्ल्ड है 2021, याद रखिएगा। हरनाज संधू मिस यूनिवर्स बनी है, मिस यूनिवर्स बन गई हैं, भारत की हैं, इजराइल में हुआ था वहाँ पर इनको मिला। हरनाज संधू ने जीतने में सफलता प्राप्त की, 21 साल की हैं, ठीक है, 21 साल की हैं। और यह तीसरा अवसर है जब मिस यूनिवर्स का ताज किसी भारतीय के सर पर सजा है। इससे पूर्व सुष्मिता सेन उन्नीस सौ चौरानवे में, उन्नीस सौ चौरानवे में, लारा दत्ता 2000 में यह सफलता प्राप्त कर चुकी हैं। 21 वर्ष के अंतराल पर यह पुरस्कार भारत ने जीता है और ये 21 साल की भी हैं, ठीक है। तो जब यह पैदा हुई थी 2000 में, लारा दत्ता को जब मिला था तब भारत को अवार्ड मिला था, उसके बाद इनको मिला है। ओके, गोल्डन ग्लोब अवार्ड, यहाँ से भी क्वेश्चन उत्तराखंड में पूछा गया है। गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2021 में प्रदर्शित फिल्मों के लिए हॉलीवुड के प्रतिष्ठित गोल्डन ग्लोब पुरस्कारों का वितरण किया गया। किसको दिया गया है? यहाँ पर पूछा गया था क्वेश्चन कि सर्वश्रेष्ठ फिल्म के लिए किसे दिया गया है? The power of dog, the power of dog. और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता विल स्मिथ, विल स्मिथ अभी न्यूज में थे थप्पड़ लगाने के कारण। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता विल स्मिथ और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री Nicole Kidman, Nicole Kidman, Nicole Kidman, ठीक है, अभिनेत्री हैं लेकिन किडमैन है, ठीक है, ओके। बिल गेट्स को हिलाले पाकिस्तान अवार्ड दिया गया, पाकिस्तान वाले भी अवार्ड दे रहे हैं। बिल गेट्स को हिलाले पाकिस्तान अवार्ड दिया। पाकिस्तान में पोलियो उन्मूलन में मदद करने के उनके प्रयासों के लिए देश के दूसरे सबसे बड़े नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया है। ओके, पाकिस्तान में दिया गया, वैसे कितना इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन क्या पता पड़ोसियों पे ज़्यादा नज़र रहती है सबकी। स्पेस एक्स के सीईओ एलन मस्क टाइम पत्रिका के वर्ष 2021 के person of the year Elon Musk. Space X के सीईओ एलन मस्क को वर्ष 2021 के लिए पर्सन ऑफ द ईयर घोषित किया गया है। इनकी एरोस्पेस कंपनी स्पेस एक्स है, इलेक्ट्रिक वाहन कंपनी टेस्ला के सीईओ हैं, इनको दिया गया पर्सन ऑफ द ईयर घोषित किया गया है। टेस्ला की गाड़ियां आती हैं, देखिए कितनी महंगी गाड़ियां हैं और हमें नहीं लगता कि हम खरीद पाएंगे इनको, और ख़रीदेंगे भी नहीं, चलना ही तो रहता है रोड पे, तो ज़रूरी इतनी महंगी गाड़ी से चलो और जाम में जाके फंस जाओ।
पिछले वर्ष 2020 में टाइम ने यह सम्मान जो बाइडन व कमला हैरिस को दिया था, ठीक है। यहाँ पर कुछ चीज़ें और हैं, इस बार थोड़ा सा हमें नया लगा है, अलग सा है, तो हो सकता है sport person of the year ना पूछ के पूछा जाए कि टाइम पत्रिका के दिसंबर 2021 के उपयुक्त अंक में अमेरिकी गायिका व गीत लेखिका ओलिविया रोड्रिगो को वर्ष 2021 के entertainer of the year, entertainer of the year Olivia Rodrigo, Olivia Olivia Rodrigo, okay. और सिमोन बाइल्स जो हैं अमेरिका की जिम्नास्ट हैं, इनको एथलीट ऑफ द ईयर चुना गया है। याद रखिए कि ये दोनों चीज़ें याद रखिए, टिक कर लीजिए, बार बार पढ़िए तब मज़ा आएगा, या रट जाना चाहिए। सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व को टी एक्स टू पुरस्कार दिया गया। सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व को टी एक्स टू पुरस्कार दिया गया। सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व को टी एक्स टू पुरस्कार दिया गया है। कहाँ का टाइगर रिजर्व है? तमिलनाडु का टाइगर रिजर्व है सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व, ठीक है, सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व। क्योंकि टी एक्स टू यानी दुगुना, संख्या दुगनी हो जानी चाहिए इस टाइगर रिजर्व को। वर्ष 2010 के बाद से बाघों की संख्या दुगनी होकर 80 के बाद यह पुरस्कार दिया गया, बाघों की संख्या दुगनी होकर 80 हो गई। ओके, टाइगर रिजर्व सत्यमंगलम वन्यजीव अभ्यारण्य को 2013 में टाइगर रिजर्व घोषित किया गया था। यह टाइगर रिजर्व नीलगिरी और पूर्वी घाट परिदृश्य लैंडस्केप के बीच एक महत्वपूर्ण कड़ी है। इसके अलावा नेपाल में भी एक टाइगर रिजर्व है, Bardiya national park, Bardiya national park. Okay, conservation assured tiger standard, global tiger forum, IUCN, UNDP, Lions Share and WWF द्वारा यह टी एक्स टू अवार्ड समर्पित है, पुरस्कार समर्थित है इन लोगों के द्वारा। निजामुद्दीन बस्ती परियोजना को दो यूनेस्को धरोहर पुरस्कार। निजामुद्दीन बस्ती दिल्ली में एक परियोजना है, निजामुद्दीन बस्ती समुदाय के समग्र शहरी पुनरुद्धार पर यह एक परियोजना है। 2021 के लिए सांस्कृतिक धरोहर संरक्षण के लिए यूनेस्को एशिया प्रशांत पुरस्कारों में दो पुरस्कार इसने जीते हैं। निजामुद्दीन में संरक्षण पहल ने उत्कृष्टता पुरस्कार और सतत विकास के लिए विशेष मान्यता पुरस्कार जीता है। निजामुद्दीन बस्ती में संरक्षण के प्रयास Aga Khan trust for culture द्वारा, दक्षिण दिल्ली नगर निगम, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण, दिल्ली शहरी विरासत फाउंडेशन और दरगाह समिति तथा हजरत निजामुद्दीन बस्ती के निवासी समुदाय के समुदाय समूहों के साथ 2007 से साझेदारी में किए जा रहे हैं। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। बुकर पुरस्कार पुराना पुरस्कार है, लेकिन याद रखिए डेमियन गैलगट को द प्रॉमिस के लिए दिया गया है। द प्रॉमिस के लिए दक्षिण अफ्रीका के लेखक हैं और गैलगट को का यह उपन्यास दक्षिण अफ्रीका के नस्लवादी इतिहास के बीच एक श्वेत परिवार की कहानी पर आधारित है। ओके, ठीक है।
और द प्रॉमिस एक संकटग्रस्त दक्षिणी अफ्रीकी श्वेत परिवार और एक अश्वेत कर्मी से किए गए उसके वादे की कहानी पर आधारित है, ठीक है। बाकी पुरस्कार, अब खेल जगत वार्षिकी की हम बात करते हैं तो यहाँ पर सबसे पहला नाम है शेन वार्न। तो शेन वार्न को जानते होंगे मेरी उम्र के नौजवानों, आप लोग तो जानते ही होंगे, हमारी उम्र के नौजवान सभी लोग तो हमारी उम्र के ही होंगे, तो ये लोग सभी लोग जानते हैं शेन वार्न को अगर क्रिकेट में दिलचस्पी है तो। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के अलावा वार्न ने इंडियन आईपीएल प्रीमियर लीग, जो आईपीएल है, इंडियन प्रीमियर लीग आईपीएल में भाग लिया। 2008 में आईपीएल में राजस्थान रॉयल्स की कप्तानी की और कप्तानी में राजस्थान ने आईपीएल का पहला खिताब अपने नाम किया था। शेन वार्न जो है ऑस्ट्रेलिया के पूर्व क्रिकेटर हैं। चार मार्च को दो हज़ार, चार मार्च 2022 को दिल का दौरा पड़ने से, चार मार्च 2022 को दिल का दौरा पड़ने से इनका निधन हो गया। ओके, ठीक है। P R Sreejesh, P R Sreejesh को भारत के अनुभवी हॉकी गोलकीपर पी आर श्रीजेश को हाल ही में 2021 के में उनके शानदार प्रदर्शन के लिए विश्व प्रतिष्ठित विश्व खेल में वर्ष के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी पुरस्कार उनको दिया गया, उसे सम्मानित किया गया। इससे पहले 2020 में भारतीय महिला हॉकी टीम की कप्तान रानी रामपाल 2019 में शानदार प्रदर्शन के लिए पुरस्कार जीतने वाली पहली भारतीय खिलाड़ी बनी थी। तो पी पी आर श्रीजेश को वर्ष के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। किसका? ठीक है। और आगे यहाँ पे अक्टूबर में एफ आई एच स्टार पुरस्कारों में श्रीजेश को 2019 के लिए साल का सर्वश्रेष्ठ गोलकीपर भी चुना गया था। ठीक है, सर्वश्रेष्ठ गोलकीपर भी इन्हें चुना गया था। स्मृति मंधाना को सर्वश्रेष्ठ महिला क्रिकेटर आईसीसी ने वो 2021 के लिए सर्वश्रेष्ठ महिला क्रिकेटर चुना है। स्मृति मंधाना ने 2018 में भी यह पुरस्कार जीता था और 2021 में भी उन्होंने जीत लिया और वह वर्ष की सर्वश्रेष्ठ महिला वनडे क्रिकेटर चुनी गई थी 2018 में। झूलन गोस्वामी के बाद यह पुरस्कार पाने वाली दूसरी भारतीय महिला क्रिकेटर हैं। 2017 पीसीएस प्री के एग्जाम में मिताली राज से related statement wise PCS pre में क्वेश्चन पूछे गए थे। ओके, तो याद रखिएगा ये छोटी छोटी चीज़ें कभी कभी बड़ी हो जाती हैं। Emma Raducanu, Emma Raducanu, Emma Raducanu कहाँ की हैं? अमेरिका की हैं। ए से अमेरिका, ए से एम्मा रादुकानु। ओके, बीबीसी ने इनको sport personality of the year का पुरस्कार दिया गया है। ठीक है, बीबीसी ने दिया है sports personality of the year का पुरस्कार। क्रिस मॉरिस दक्षिण अफ्रीका के, याद रखिएगा, नाम याद रखिए, दक्षिण अफ्रीका के क्रिकेटर थे और इन्होंने संन्यास ले लिया है। और अंजू बॉबी जॉर्ज को भारत की लंबी कूद की पूर्व वर्षों की प्रसिद्ध एथलीट अंजू बॉबी जॉर्ज को वर्ल्ड एथलेटिक्स ने वुमेन ऑफ द ईयर पुरस्कार दिया है। अंजू बॉबी जॉर्ज, जॉर्ज को भारत की लंबी कूद की पूर्व वर्षों की प्रसिद्ध एथलीट अंजू बॉबी जॉर्ज को वर्ल्ड एथलेटिक्स में वुमेन ऑफ द ईयर पुरस्कार दिया गया है। ओके, हरभजन सिंह जो कि सभी प्रारूपों से संन्यास ले चुके हैं। हरभजन सिंह को आप जानते ही होंगे, ऑलराउंडर थे वो। ओके, और हरभजन टेस्ट क्रिकेट में हैट्रिक लगाने वाले भारत के पहले गेंदबाज थे, भारत के पहले गेंदबाज थे। उन्नीस सौ अट्ठानवे में उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में पदार्पण किया, अपना पैर रखा, ठीक है, फिर जमाए रहे तब से। और उनको वो अब संन्यास ले लिए हैं। अब तो आम आदमी पार्टी के टिकट पर वो राज्यसभा में भी प्रवेश कर चुके हैं अभी इसी वर्ष पिछले महीने। सौरभ गांगुली आईसीसी क्रिकेट समिति के नए अध्यक्ष हो गए। आईसीसी क्रिकेट समिति के नए अध्यक्ष हो गए। आईसीसी क्रिकेट समिति के नए अध्यक्ष हो गए हैं सौरभ गांगुली, ठीक है। कुंबले, अनिल कुंबले जी जो थे 2012 से इस पद पर थे तथा तीन तीन वर्ष के तीन कार्यकाल पूरे कर चुके थे। ओके, ठीक है, और लोगों को भी स्थान दीजिए आप लोग, ठीक है। वीवीएस लक्ष्मण राष्ट्रीय क्रिकेट एकेडमी के प्रमुख नियुक्त। वीवीएस लक्ष्मण, वीवीएस लक्ष्मण ये भी क्रिकेट खेलते थे और क्रिकेट मतलब टेस्ट क्रिकेट में ये फेमस थे। वीवीएस लक्ष्मण राष्ट्रीय क्रिकेट एकेडमी के प्रमुख नियुक्त हो गए हैं। राष्ट्रीय क्रिकेट एकेडमी के प्रमुख नियुक्त हो गए हैं। राहुल, राहुल द्रविड़ को राष्ट्रीय क्रिकेट टीम का, राहुल द्रविड़ को राष्ट्रीय क्रिकेट टीम का मुख्य प्रशिक्षक बनाए जाने के पश्चात भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने पूर्व क्रिकेटर वीवीएस लक्ष्मण को राष्ट्रीय क्रिकेट एकेडमी का प्रमुख नियुक्त कर दिया। ओके, याद रखिएगा। Sarah Taylor, Sarah Taylor, Sarah Taylor England की पूर्व क्रिकेटर सारा टेलर कहाँ की हैं? इंग्लैंड की हैं। पुरुषों की पेशेवर फ्रेंचाइजी क्रिकेट में महिला कोच नियुक्त होने वाली पहली महिला खिलाड़ी बन गई हैं। ओके, पहली महिला खिलाड़ी बन गई हैं। अबू धाबी में Abu Dhabi T ten league के लिए अबू धाबी के सहायक कोच नियुक्त किया गया। वे पुरुषों की पेशेवर फ्रेंचाइजी क्रिकेट में महिला कोच नियुक्त होने वाली पहली महिला क्रिकेटर बन गई हैं सारा टेलर। ठीक है, क्रिस्टियानो रोनाल्डो, इनके बारे में जानते ही होंगे। क्रिस्टियानो रोनाल्डो ये पुर्तगाल के हैं। जब हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी पुर्तगाल गए थे तो वहाँ के राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री जी ने उनको टी शर्ट दी थी, टी शर्ट दी थी और उस पर रोनाल्डो का लिखा हुआ था, रोनाल्डो लिखा हुआ था। और क्रिस्टियानो रोनाल्डो पुर्तगाल के फुटबॉल खिलाड़ी हैं और इसके साथ ही क्रिस्टियानो के नाम अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल मुकाबलों में सर्वाधिक गोल 115 गोल करने का विश्व रिकॉर्ड भी है और इन्होंने 10 बार हैट्रिक गोल करने वाले खिलाड़ी बन गए। कब बने हैं? पुर्तगाल के फुटबॉल खिलाड़ी क्रिस्टियानो ने फीफा विश्व कप क्वालिफायर्स मुकाबले में लग्जमबर्ग के विरुद्ध तीन गोल दाग कर, तीन गोल दाग कर अंतर्राष्ट्रीय मैच में सबसे अधिक 10 बार, सबसे अधिक 10 बार हैट्रिक गोल करने वाले खिलाड़ी बन गए हैं। तो आप कमेंट करिएगा भारत के कौन से ऐसे खिलाड़ी हैं जो सबसे ज़्यादा गोल किए हैं फुटबॉल में। ठीक है, भारत श्रृंखला टेस्ट श्रृंख-, भारत श्रीलंका टेस्ट मैच श्रृंखला। देखिए यहाँ पर अभी मार्च में, फरवरी में, जनवरी में कुछ मैच हुए हैं जो महत्वपूर्ण हैं आपके लिए, इसलिए थोड़ा सा गौर करिएगा। क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं, बिहार में भी बन सकते हैं, यूपी पीसीएस में भी बन सकते हैं और दिसंबर के पहले के जो होंगे वहाँ से थोड़ा बहुत चीज़ें रखी गई हैं, बाकी ये सब महत्वपूर्ण है। और भारत श्रीलंका टेस्ट मैच श्रृंखला जो हुई है, इसमें टेस्ट मैच श्रृंखला में दो जीरो से भारत जीत लिया, दो जीरो से भारत ने जीता। और इसमें महत्वपूर्ण चीज़ क्या रही, इस मैच में भारत के ऋषभ पंत ने 28 बॉल पर अर्धशतक बनाकर सबसे तेज अर्धशतक लगाने वाले, लगाने का भारतीय रिकॉर्ड बनाया। इससे पूर्व यह रिकॉर्ड कपिल देव 30 बॉल के नाम था। ठीक है, ऋषभ पंत को श्रृंखला में सर्वाधिक एक सौ पचासी रन बनाने के कारण मैन ऑफ द सीरीज चुना गया। तो टेस्ट श्रृंखला भारत और श्रीलंका की भारत ने दो जीरो से जीती और ऋषभ पंत ने 28 बॉल पर शतक लगाकर भारत में एक अपना भारतीय रिकॉर्ड बनाया और मैन ऑफ द सीरीज चुने गए। ये टेस्ट श्रृंखला है। ठीक है, फिर टी ट्वेंटी श्रृंखला होती है, इसमें भी भारत जीत जाता है तीन जीरो से। इसके साथ ही भारत ने लगातार 12 टी ट्वेंटी मैच जीतने के अफगानिस्तान के रिकॉर्ड की बराबरी कर ली। भारत ने घरेलू जमीन घरेलू जमीन पर टी ट्वेंटी फॉर्मेट लगातार सातवीं जीत दर्ज की। Okay, man of the series Shreyas Iyer हुए टी ट्वेंटी में। <clears throat> तो भारत और श्रीलंका खो गया, भारत ने तीन जीत, दो जीत लिया टेस्ट में, तीन जीत लिया टी ट्वेंटी में। ओके, अब आगे बढ़ते हैं भारत वेस्ट इंडीज एक दिवसीय टी ट्वेंटी श्रृंखला। भारत और वेस्ट इंडीज की वेस्ट इंडीज की टीम ने अपने भारत दौरे में तीन एक दिवसीय और तीन टी ट्वेंटी मैचों की श्रृंखला खेली। महत्वपूर्ण चीज, इस दौरे का पहला मैच भारत ने छः विकेट से जीता। भारत द्वारा खेला जाने वाला यह इस प्रारूप का एक हजारवां मैच था। एक हजारवां मैच भारत वेस्ट इंडीज के साथ खेला और छः विकेट से जीता। एक हजारवां मैच भारत वेस्ट इंडीज के साथ खेला और यह छः विकेट से जीता। याद रखिएगा, भारतीय टीम दुनिया की पहली टीम बन गई जिसने एक हज़ार वनडे मैच खेलने का रिकॉर्ड बनाया। ओके, भारत ने तीन जीरो से इन ये भी श्रृंखला जीत ली। टी ट्वेंटी श्रीलंका का दूसरा एक दिवसीय मतलब तीन जीरो से टोटल तीनों जीत लिया। भारत ने वेस्ट इंडीज को तीन जीरो से पराजित कर दिया टी ट्वेंटी में भी। और वनडे श्रृंखला का प्लेयर ऑफ टूर्नामेंट भारत के प्रसिद्ध कृष्णा रहे, जो प्रसिद्ध हैं कृष्णा, वो वेस्ट इंडीज वाले में प्रसिद्ध हो गए, Prasidh Krishna player player of the tournament रहे। और मैन ऑफ द सीरीज रहे Surya Kumar Yadav, Surya Kumar Yadav man of the series रहे। दक्षिण अफ्रीका टेस्ट और वनडे श्रृंखला, ठीक है, अभी हमने श्रीलंका के साथ देखा, भारत सब जीत गया। अभी हमने देखा वेस्ट इंडीज के साथ एक हज़ारवां मैच भी देख लिया, ओके, और भारत सब जीत गया। अब दक्षिण अफ्रीका गए हैं भारत के लोग। भारत दक्षिण अफ्रीका टेस्ट और वनडे श्रृंखला 26 दिसंबर 2021 से 23 जनवरी 2022 के बीच चलता है। भारतीय क्रिकेट टीम ने दक्षिण अफ्रीका का दौरा किया। इस दौरान दोनों टीमों के बीच तीन टेस्ट और तीन वनडे मैच खेले गए, है ना। तीन टेस्ट मैचों की श्रृंखला को दक्षिण अफ्रीका ने दो एक से जीत लिया। दक्षिण अफ्रीकी बल्लेबाज Keegan Petersen, Keegan Kevin Pietersen, Keegan Petersen को श्रृंखला प्लेयर ऑफ द सीरीज चुना गया। ये याद रखना जरूरी नहीं है, लेकिन भारत यह श्रृंखला जो है दो एक से है ना, दो एक से अफ्रीका जीत लिया है। Man of the series Quinton de Kock को चुना गया है। Man of the series Quinton de Kock को, है ना। तीन दिवसीय एक दिवसीय मैचों की श्रृंखला में क्लीन स्वीप कर दिया दक्षिण अफ्रीका भारत को। भारत में थे तो खूब लोग कूद रहे थे, श्रीलंका से सब जीत जा रहे हैं, वेस्ट इंडीज से सब जीत जा रहे हैं। जब यहाँ से बाहर गए हैं तो हार गए। और एक रिकॉर्ड भी बनता है कि एक दिवसीय श्रृंखला में भारतीय टीम के कप्तान के एल राहुल थे, जो कप्तान के रूप में पहले तीन एक दिवसीय मैच हारने वाले पहले भारतीय कप्तान बन गए। ओके, तो ऐसी चीज़ें लिखी जाती हैं। जब आप जीत जाते हो तो आपके पीछे खारवां चलता है, और जब तक आप जीतते नहीं हो, जब तक हारे हुए रहते हो, तो आपके रिश्तेदार, आपके पड़ोसी आपको जीने नहीं देते हैं, है ना। आपके रिश्तेदार, आपके पड़ोसी आपको जीने नहीं देंगे। वही हाल यहाँ भी है। जब भारतीय टीम जीत जाती है तो भारत के लोग वाह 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 क्या बात है, बहुत सही। अब कोई हार गया तो उनके घर पे पथराव भी कर देते हैं, है ना। तो ये सब नहीं होना चाहिए, लेकिन यही है समाज। भारत पाँच रिकॉर्ड पांचवी बार अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप चैंपियन, ये महत्वपूर्ण है। अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप चैंपियन भारत पांचवी बार बना है और इसका आयोजन वेस्ट इंडीज में हुआ था। अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप का भारत पांचवी बार विजेता बना है, पांचवी बार विजेता बना है। फाइनल में इंग्लैंड को चार विकेट से पराजित करता है और पांचवी बार जीत जाता है। याद रखिएगा, अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप वेस्ट इंडीज में हुआ था, भारत पांचवी बार विजेता बना, फाइनल में इंग्लैंड को पराजित करता है भारत। ओके, और man of the player of the match Raj Bawa, Raj Bawa, Raj Bawa बनते हैं और प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट दक्षिण अफ्रीका के डेवाल्ड ब्रेविस बनते हैं। ओके, और टूर्नामेंट का सर्वाधिक पारी स्कोर भारत द्वारा युगांडा के विरुद्ध बनाया गया 405 रन। युगांडा की राजधानी क्या है, कमेंट करिएगा। टूर्नामेंट का सर्वाधिक पारी स्कोर भारत द्वारा युगांडा के विरुद्ध बनाया गया 405 रन। भारत ने मोहम्मद कैफ की कप्तानी में 2000 में जीता था, मोहम्मद कैफ की कप्तानी में 2000 में जीता था। विराट कोहली कप्तानी में 2008 में जीता था। उन्मुक्त चंद की कप्तानी में 2012 में जीता था। पृथ्वी शाह की कप्तानी में 2018 में जीता था। और अभी जीत लिया भारत ने। किसकी कप्तानी में जीता है भारत ने? तो कप्तानी किसकी है भाई? चलिए कमेंट करिएगा आप लोग, सर्च करिए, कमेंट करिएगा, होगा कहीं पे ढूंढना होगा, टाइम जाएगा। हम्म तो और यह चौदहवां संस्करण था अंडर 19 विश्व कप का। जनवरी फरवरी वेस्टइंडीज में आयोजित अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप 2022 में 16 टीमों ने भाग लिया था। कई चीज़ें यहाँ याद रखनी है। 16 टीमों ने भाग लिया, चौदहवां संस्करण था, भारत पांचवी बार जीता है, वेस्ट इंडीज में हुआ है। कहाँ हुआ है? वेस्ट इंडीज में हुआ है, ठीक है। प्लेयर ऑफ द मैच चुने गए Raj Bawa, player of the tournament Dewald Dewald Brevis हुए हैं, ठीक है। किसकी कप्तानी में भारत जीता ये आप कमेंट करेंगे। विजय हजारे ट्रॉफी, बीसीसीआई की एक दिवसीय ट्रॉफी होती है क्रिकेट की, विजय हजारे ट्रॉफी, इसमें 38 टीमें भाग ली थी। तमिलनाडु को तमिलनाडु की 11 रनों से हराकर हिमाचल प्रदेश ने ट्रॉफी जीत ली। विजय किसको, विजय का पदक किसे मिला? विजय हजारे किसको? हिमाचल प्रदेश ने जीता। और हिमाचल प्रदेश का यह पहला ही फाइनल था जिसे जीतकर पहली बार ट्रॉफी को जीता। किसने? हिमाचल प्रदेश ने।
ठीक है, अड़तीस टीमें थीं विजय हजारे ट्रॉफी में। हिमाचल प्रदेश ने तमिलनाडु को हरा के जीता, हिमाचल प्रदेश पहली बार जीता है विजय हजारे ट्रॉफी, महत्वपूर्ण है। और यहाँ पे और भी चीज़ें हैं। Syed Mushtaq Ali trophy, Syed Mushtaq Ali trophy, Syed Mushtaq Ali trophy को तमिलनाडु ने जीता कर्नाटक को हराकर, तमिलनाडु ने जीता कर्नाटक को हराकर, तमिलनाडु ने जीता कर्नाटक को हराकर। इस टूर्नामेंट में 8 नवंबर को मणिपुर के विरुद्ध एक मैच में विदर्भ विदर्भ के गेंदबाज अक्षय कार्नेवर ने अपने चार ओवर के कोटे में एक भी रन न देकर इतिहास रचा। मणिपुर के विरुद्ध एक मैच में विदर्भ के गेंदबाज अक्षय कार्नेवर ने अपने चार विकेट के कोटे में एक भी रन न देकर इतिहास रचा। टी ट्वेंटी क्रिकेट में राष्ट्रीय या अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर किसी भी गेंदबाज ने ऐसी उपलब्धि इससे पूर्व प्राप्त नहीं की है। याद रखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण है। अब यहाँ पर कुछ चीज़ें और हैं। रूपे बना आईपीएल 2022 का ऑफिशियल पार्टनर। रूपे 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 जानते हैं ना, आपके पास रूपे का कार्ड होगा। रूपे बना आईपीएल आईपीएल का 2022 का ऑफिशियल पार्टनर। टाटा समूह अब आईपीएल का टाइटल प्रायोजक, इसके पहले वीवो था, ठीक है। टाटा आईपीएल नाम से अब चल रहा है आईपीएल। यह टूर्नामेंट का पंद्रहवां संस्करण है। टूर्नामेंट में मुंबई और पुणे में खेला जाएगा, मुंबई और पुणे में खेला जाएगा। अरे लखनऊ में भी आओ, ठीक है, लखनऊ की टीम भी ऐड हो गई है। तो आप लोग कमेंट करिएगा, दो नई टीमें जो ऐड हुई हैं, दो नई टीमें और आ गई हैं, जब जिसके कारण अब आईपीएल 10 टीमें भाग ले रही हैं आईपीएल में। पंद्रहवां संस्करण है, मुंबई और पुणे में आयोजित हो रहा है। और रूपे जो है कि ऑफिशियल पार्टनर है और टाटा समूह आईपीएल का टाइटल प्रायोजक है। और दो टीमें नई कौन सी वो कमेंट करिएगा। आईसीसी के पुरस्कार 2021 के दिए गए, हमने बताया स्मृति मंधाना को आईसीसी महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर पुरस्कार 2021 के लिए राचेल हे हो हे हो फ्लिंट ट्रॉफी दिया गया है, ठीक है। आईसीसी पुरुष पुरुष क्रिकेटर इसमें ज़्यादातर कोई भारतीय है नहीं, सब पाकिस्तान के लोग हैं, इंग्लैंड के हैं, पाकिस्तान के, दक्षिण अफ्रीका के, तो इतना। लेकिन आईसीसी पुरुष टेस्ट क्रिकेटर जो जो रूट हुए हैं, आईसीसी पुरुष एक दिवसीय क्रिकेटर बाबर आजम, तो क्वेश्चन बन सकता है बाबर आजम पे, क्योंकि हमेशा अक्सर करके भारत के लोग हुआ करते थे इसमें, तो इस बार नहीं है। चेन्नई सुपर किंग्स देश का पहला स्पोर्ट यूनिकॉर्न। यूनिकॉर्न क्या होता है इसको आप लोग कमेंट करिएगा, कई बार हमने बताया यूनिकॉर्न क्या होता है, इसको कमेंट करिएगा। तो सीएसके चेन्नई सुपर किंग्स देश का पहला sports unicorn, CSK Chennai super king देश का पहला स्पोर्ट्स यूनिकॉर्न हुआ है। और चेन्नई सुपर किंग्स 2021 में दुबई में चौथी बार आईपीएल खिताब जीता, जिसके कारण उसकी साख में बढ़ोतरी हो गई, उसकी साख में बढ़ोतरी हो गई। सातवां आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप, सातवां आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप 2021, सातवां आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप 2021, ठीक है। पहले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का आयोजन भारत में किया जाना था, लेकिन कोविड नाइन्टीन महामारी के चलते इसको बाहर शिफ्ट करना पड़ा। 16 टीमों ने इसमें हिस्सा लिया, 16 टीमें हिस्सा ली। सातवां आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप था, भारत में आयोजित किया जाना था, लेकिन कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण इसको बाहर आयोजित किया गया। ऑस्ट्रेलिया ने उन्नीसवें, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया इसको जीता है न्यूजीलैंड को हराकर, और ऑस्ट्रेलिया पहली बार जीता है, ऑस्ट्रेलिया पहली बार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीता है न्यूजीलैंड को हराकर, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। सातवें नंबर का था, सोलह टीमें थी इसमें। हम्म। यहाँ पर है हरभजन सिंह और जवागल श्रीनाथ एमसीसी के 18 खिलाड़ियों की सूची में। एमसीसी क्या है? Marylebone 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 cricket club London स्थित एक क्रिकेट क्लब है, जिसकी स्थापना सत्रह सत्तासी में की गई थी। यह लंदन में न्यू जेट वगैरह वगैरह में स्थित है। और इस सूची में दो पूर्व भारतीय क्रिकेटर हरभजन सिंह और जगवल जवागल श्रीनाथ के नाम शामिल हो गए हैं। एक अक्टूबर 2021 को इंग्लैंड की पूर्व कप्तान क्लेयर कॉर्नर ने मेरीलेबोन क्रिकेट क्लब की पहली महिला अध्यक्ष के रूप में पदभार ग्रहण की है। ठीक है, मेरीलेबोन क्रिकेट क्लब में हरभजन सिंह और जवागल श्रीनाथ, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। पूछा गया था, पिछली बार पूछा गया था, लेकिन पूछ दिया गया कहाँ के हैं, कोई नाम था हमें याद नहीं आ रहा। ऑस्ट्रेलियन ओपन हुआ है, साल में चार ओपन होते हैं, थोड़ा लेक्चर बड़ा हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं। ऑस्ट्रेलियन ओपन है, साल में चार होते हैं, अफवाह, ठीक है, अफवाह। तो पहली बारिश हो चुकी है, मतलब ऑस्ट्रेलियन ओपन हो चुका है, इसके बाद फ्रेंच ओपन होगा, विम्बलडन होगा और अमेरिकन ओपन होगा, यानी यूएस ओपन होगा आखिरी में, अफवाह, ठीक है। तो ऑस्ट्रेलियन ओपन हो गया है, इसमें रिकॉर्ड बन गया है कि नडाल ने इक्कीसवां ग्रैंड स्लैम जीतता है। Nadal, Rafael Nadal, Rafael Nadal, Spain के राफेल नडाल ने इक्कीसवां ग्रैंड स्लैम जीता है। ऑस्ट्रेलियन ओपन में एकल में इक्कीसवां ग्रैंड स्लैम जीता है। नडाल ने दो दिग्गज टेनिस खिलाड़ियों रोजर फेडरर और नोवाक जोकोविच को पीछे छोड़कर यह उपलब्धि अर्जित की है। और ये जो दो खिलाड़ी हैं रोजर फेडरर और नोवाक जोकोविच बीस बीस ग्रैंड स्लैम जीते हैं। राफेल नडाल जो स्पेन के हैं, इन्होंने 21 ग्रैंड स्लैम जीत लिया और इन्होंने हराया किसको है? रूस के डेनिल मेदवेदेव को, रूस के डेनिल मेदवेदेव को। ये हो गए, महत्वपूर्ण चीज़ थी। और महिला एकल में ऑस्ट्रेलिया की एस्ले बार्टी, ए से ऑस्ट्रेलिया, ए से एस्ले बार्टी, ठीक है, बार्टी, बार्टी चोखा नहीं, एस्ले बार्टी, ठीक है, अमेरिका की डेनियल कॉलिंस को हराया, ठीक है, एस्ले बार्टी ने अमेरिका के डेनियल कॉलिंस को हराया। लेकिन पता नहीं क्यों इन्होंने इस किताब को जीतने के बाद कुछ दिन बाद एस्ले बार्टी ने मात्र 25 वर्ष की उम्र में अंतर्राष्ट्रीय टेनिस से संन्यास की घोषणा कर सबको चौंका दिया। राष्ट्रीय महिला आइस हॉकी चैंपियनशिप कहाँ पे हुई है? ये हिमाचल प्रदेश में हुई है। लद्दाख ने चंडीगढ़ को हराया यहाँ पर। आगे यहाँ पर ऑल इंडिया बैडमिंटन टूर्नामेंट हुआ था। All India badminton tournament England के बर्मिंघम में खेला गया था। डेनमार्क के विक्टर एलेक्सन ने भारत के युवा शटलर लक्ष्य सेन को पराजित किया था, यानी लक्ष्य सेन पहुँच गए थे, उप विजेता रहे। ओके, अभी तक विक्टर लक्ष्य को उप विजेता बनकर संतोष करना पड़ा। All India badminton, all England badminton tournament में लक्ष्य सेन उप विजेता रहे। इंडिया ओपन 2022 हुआ है, इंडिया ओपन 2022 हुआ है, भारत के लक्ष्य सेन पुरुषों के एकल खिताब में विजेता रहे हैं। पुरुषों के युगल खिताब में भारत के सात्विक सैराज, रंकी रेड्डी व चिराग शेट्टी की जोड़ी ने फाइनल में इंडोनेशिया की जोड़ी को हराया। तो युगल में जीत लिए और एकल में भी जीत लिए लक्ष्य सेन ने इंडिया ओपन में। ओके, और सैयद मोदी इंटरनेशनल बैडमिंटन 2022, सैयद मोदी इंटरनेशनल बैडमिंटन 2022 लखनऊ में आयोजित हुआ था। इस वर्ष सैयद मोदी इंटरनेशनल बैडमिंटन टूर्नामेंट में भारत की पीवी सिंधु ने महिलाओं का एकल खिताब फाइनल में अपने ही देश की मालविका को हराकर जीता, अपने ही देश की मालविका को हराकर जीता पीवी सिंधु ने। Okay, Syed Modi international badminton में लखनऊ में आयोजित हुआ था। विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप, विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप में भारत ने तो जीता नहीं, लेकिन भारत उपविजेता के रूप में रहा है। इसमें भारत के किदाम्बी श्रीकांत, किदाम्बी श्रीकांत पुरुष एकल स्पर्धा में रजत पदक जीतने में सफल रहे। सेमीफाइनल में अपने ही देश के लक्ष्य सेन को हराकर फाइनल में स्थान श्रीकांत ने बनाया, जिस कारण लक्ष्य सेन को कांस्य पदक मिला। ठीक है, ओके। अब यहाँ पर पुरुष एकल के फाइनल में, फाइनल मुकाबले में सिंगापुर के लोह की एन ने श्रीकांत को हराकर पुरुषों का एकल खिताब जीता, तो श्रीकांत उप विजेता रहे। के श्रीकांत विश्व के बैडमिंटन चैंपियनशिप में रजत पदक जी-, जीतने वाले भारत के पहले पुरुष खिलाड़ी हैं के श्रीकांत। के श्रीकांत तो किसमें? विश्व बैड-, बैडमिंटन चैंपियनशिप 2021 बी डब्ल्यू एफ, ओके, इसमें कौन जीता है? श्रीकांत जीते हैं। श्रीकांत विश्व बैड-, बैडमिंटन चैंपियनशिप में रजत पदक जीतने वाले भारत के पहले पुरुष खिलाड़ी बने हैं। ओके, आगे बढ़ते हैं। प्रियंका भारत की तेईसवीं महिला ग्रैंड मास्टर बनी है। महिला ग्रैंड मास्टर शतरंज में तेईसवीं प्रियंका नुटक्की, प्रियंका नुटक्की, नुटक्की छुटक्की तो होता है, नुटक्की है, प्रियंका नुटक्की हैं, तेईसवीं महिला ग्रैंड मास्टर हैं। ओके, आंध्र प्रदेश की विजयवाड़ा की रहने वाली हैं। इसके अलावा चौवालीसवां शतरंज ओलंपियाड की मेजबानी भारत को, भारत को चेन्नई में होगा। चौवालीसवां शतरंज ओलंपियाड ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि ये रूस में होने वाला था, लेकिन वहाँ पर रूस ने आक्रमण कर दिया है यूक्रेन पर, इसलिए भारत को यह दे दिया गया मेजबानी करने के लिए। तो चौवालीसवां शतरंज ओलंपियाड भारत के चेन्नई में होगा। ठीक है, याद रखिएगा। इस, यह आयोजन इसी वर्ष भारत की मेजबानी में होगा। वर्ष 2023 में विश्व शतरंज चैंपियनशिप के आयोजन के बाद यह दूसरा सत, बड़ा शतरंज टूर्नामेंट का आयोजन भारत में होगा। 2023 नहीं, 2013 में पहले हुआ था, इसके बाद यह दूसरा होगा। ओके, चेन्नई के भरत सुब्रमण्यम भारत के तिहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बने हैं शतरंज में। तिहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बने हैं, तिहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बने, तिहत्तरवें बने हैं। और इस शतरंज में पता नहीं कैसे बैठ के खेलते हैं और लोग ताली भी बजाते हैं बैठ के। हाँ ठीक है, तो देखेंगे आप तो बहुत सीरियस रहते हैं एकदम। बीजिंग शीतकालीन ओलंपिक बहुत महत्वपूर्ण है। शीतकालीन ओलंपिक 2022 का बीजिंग में हुआ है, 2024 का इटली में होगा, इटली में होगा, 2024 26 का इटली में होगा, इटली के मिलान और कार्टिनोगा डी एम्पेको को 2000, ठीक है, 2026 में इटली में होगा। चौबीसवां कहाँ हुआ है? चाइना में हुआ है, चाइना के बीजिंग में, बीजिंग में हुआ है। इसमें इक्यानवे देशों ने हिस्सा लिया था। इसमें भारत की, भारत की ओर से हिस्सा लेने वाले स्कीयर आरिफ खान एकमात्र खिलाड़ी थे। भारत की ओर से स्कीयर आरिफ खान एकमात्र खिलाड़ी थे। इसका शुभंकर था बिंग ड्वेन ड्वेन, मुस्कुराता हुआ पांडा, शुभंकर पूछा जाता है बिंग ड्वेन ड्वेन, ठीक है। और पैरा ओलंपिक खेलों का शुभंकर था सुई रॉन रॉन, बिंग ड्वेन ड्वेन शीतकालीन ओलंपिक और पैरा ओलंपिक जो था शीतकालीन रुई सुई रॉन रॉन, सुई रॉन रॉन, ओके। नॉर्वे लगातार इसने, नॉर्वे ने पहला स्थान लिया, जर्मनी दूसरा, ठीक है। चीन का बीजिंग एकलौता दुनिया का देश है जिसने ओलंपिक खेलों के दोनों प्रारूपों, दोनों रूपांतरों, ग्रीष्मकालीन और शीतकालीन खेलों का आयोजन कर चुका है। तो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक जो अभी 2020 वाला हुआ है टोक्यो में, तो आप बताइएगा 2024 वाला कहाँ होगा और 2028 वाला कहाँ होगा, ये आप कमेंट करिएगा, कमेंट ज़रूर करिएगा, ओके। चलिए, और जो शीतकालीन पैरा ओलंपिक हुआ उसका मोटो था together for a shared future, motto था together for a shared future. चीन टॉप पे था और यूक्रेन दूसरे नंबर पर था, ठीक। विश्व कुश्ती चैंपियनशिप 2021, विश्व कुश्ती चैंपियनशिप 2021 में अंशु मलिक ने 7 अक्टूबर 2021 को नॉर्वे के ओस्लो में विश्व कुश्ती चैंपियनशिप 2021 के फाइनल में अमेरिका की हेलेन मारोलिस से हार के बाद महिलाओं के सत्तावन किलोग्राम वर्ग में रजत पदक जीती हैं, ठीक है। वे विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में रजत पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान बन गई हैं, ठीक है। रजत पदक जीती हैं लेकिन पहली बन गई हैं, पहली बार किसी भारतीय महिला ने ऐसा कीर्तिमान स्थापित किया, ओके। तो आज का करंट यहीं तक रहा। हमने पूरा खेल का करंट अफेयर जो महत्वपूर्ण था, इसके अलावा और भी आप पढ़ना चाहेंगे तो मत पढ़िएगा, नहीं तो पागल हो जाएंगे। इतनी ज़्यादा चीज़ें इसमें दी हुई हैं, इतनी ज़्यादा चीज़ें खेल की हो जाती हैं, महत्वपूर्ण ही हमने बताया आपको। खेल और पुरस्कार में सब महत्वपूर्ण आपको बताया है। बाकी नोबेल पुरस्कार जो है कि आपको भी वो अलग से एक लेक्चर बना दिया जाएगा ट्रिक के द्वारा उसमें नोबेल पुरस्कार के बारे में, ओके। वैसे अभी पूछा गया है, उत्तराखंड में पूछा गया है नोबेल पुरस्कार से रिलेटेड क्वेश्चन। और अभी तो 2012 जून को आपका यूपीपीसीएस होने वाला है और आठ को, आठ मई को आपका होने वाला है biharpcs। उसके पहले पहले तो नोबेल पुरस्कार नहीं आएगा, तो यही वाला इम्पोर्टेंट है, इसलिए उसको हम बना देंगे। बाकी यहाँ पर आपको सब कुछ समझ में आ गया, आ गया होगा, बेहतर तरीके से सब कुछ आपको बता दिया गया है। जहाँ जहाँ पे बोला गया क्विज दी जाएगी तो Saurabh Official Telegram पर आपको क्विज दिए जाएंगे, ओके। तो मिलते हैं शाम को लेक्चर नंबर टू और आखिरी लेक्चर एंशिएंट हिस्ट्री का। बहुत बहुत धन्यवाद।